Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम Chanay Ki Daal ka Katli wala Halwa बनाने जा रहे हैं। अगर आप मेरी रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे और वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपका हलवा भी परफेक्ट बनकर तैयार होगा। आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने आधा किलो Chanay Ki Daal लिया है। सबसे पहले हम Chanay Ki Daal को अच्छे से वॉश कर लेंगे, उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम 2 कप दूध ऐड कर देंगे और 3-4 सीटी लगा लेंगे, इससे ज़्यादा हमें नहीं लगाना। अगर Chanay Ki Daal में हम ज़्यादा सीटी लगाएंगे या ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो ये बहुत गल जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है फ्रेंड्स कि हमें दाल को कैसे बॉईल करना है। कि हमारी दाल बिल्कुल सूखी सूखी बॉईल हुई है। हम अगर ज़्यादा सीटी लगा देंगे या ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो ये गीली हो जाएगी और हमें भूनना और पीसना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसमें बहुत मेहनत लगेगी और टाइम भी ज़्यादा लगेगा। हमने सूखी सूखी बॉईल करी है और इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसको भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। हमारा देखिए Chanay Ki Daal का फाइन पाउडर तैयार है। अब हम इसको भून लेंगे। इसको मीडियम टू स्लो फ्लेम पर भूनना है और जब थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए फिर हम इसमें 1 टेबल स्पून देसी घी ऐड कर देंगे और इसके बाद फिर इसको अच्छे से भून लेंगे। और हाँ, इसको मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है। मीडियम फ्लेम पर हमें इसे कंटिन्यूसली भूनते रहना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये जल जाएगा या फिर कहीं पर ज़्यादा भुन जाएगा या कहीं पर कम रह जाएगा। तो इसे हमें कंटिन्यूसली भूनते रहना है और जब इसका कलर अच्छा सा ब्राउन सा आ जाए फिर हम इस एक बर्तन में निकाल लेंगे और बाकी की पिसी हुई दाल को भी इसी तरह से भून लेंगे। हमारी दाल तो यहाँ देखिए अच्छे से भुन रही है और इसका कलर भी चेंज हो रहा है और ये फाइनली सारी दाल हमारी भुनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, हलवा बनाने के लिए दाल का कलर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। आइए अब हम और Ingredients को देख लेते हैं। यहाँ पर हमने आधा किलो Chanay Ki Daal ka Halwa बनाने के लिए 300 ग्राम चीनी ली है। काजू बादाम को फाइन चॉप कर लिया है, 250 ग्राम Pure Desi Ghee लिया है और 1 लीटर Full Cream Milk. और आप अपनी चॉइस से और भी Dry fruits ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। यहाँ पर हमने एक बड़ी पतीली चढ़ाई है, इसमें 2 टेबलस्पून देसी घी ऐड करेंगे। फिर इसमें एक सफ़ेद इलायची डाल देंगे, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें 1 लीटर Full Cream Milk add कर देंगे। यहाँ पर हम फ्रेंड्स हलवा बनाने के लिए चाशनी तैयार कर रहे हैं। अब मिल्क ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा Food Colour ऐड कर देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ऐड करेंगे, इससे हलवे का कलर बहुत अच्छा आता है। अब जब तक चाशनी में एक तार ना बनने लगे तब तक हमें इस चाशनी को अच्छे से बॉईल करना है और मीडियम टू स्लो फ्लेम पर ही बॉईल करना है, हाई फ्लेम पर नहीं। इसी मोमेंट में हम इसमें 4 टेबल स्पून गरी का बुरादा ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अभी जो बिगनर्स हैं जिनको हलवा बनाना नहीं आता है, अगर वो मेरी वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो उनका हलवा भी परफेक्ट बनेगा। अब हम इसमें 300 ग्राम Sugar ऐड कर देंगे और इसको मीडियम टू स्लो फ्लेम पर रख देंगे जब तक हमारी चाशनी बनकर तैयार ना हो जाए।
अब हम यहाँ पर एक स्ट्रेनर ले लेंगे और जो हमने दाल भूनी थी, भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा लम्स रह जाता है तो हम स्ट्रेनर की हेल्प से इसको अच्छे से छान लेंगे, जिससे छानने के बाद इसका टेक्सचर बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। इसको छान लेने से इसमें कोई लम्स नहीं रहेगा और हमारे हलवा का टेक्सचर बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट रहेगा, उसमें कोई दरदरापन या कोई लम्स नहीं रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है फ्रेंड्स, दाल को भूनने के बाद हमें इसे ज़रूर से छान लेना है, नहीं तो इसमें हलवा परफेक्ट नहीं बनेगा। और ये देखिए छानने के बाद इसका टेक्सचर कितना सॉफ्ट है, कोई लम्स नहीं है, तो हलवा भी परफेक्ट बनेगा। फ्रेंड्स इस स्टेप को बिल्कुल भी मिस नहीं करना। और यहाँ पर चाशनी अच्छे से बॉईल हो रही है। जब चाशनी में अच्छे से बबल्स बनने लगे, इस मोमेंट पर हम इसमें खोया ऐड करेंगे। और हमने यहाँ पर 250 ग्राम होममेड खोया ऐड किया है, आप मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। खोया डालने के बाद भी हमें चाशनी को अच्छे से पकने देना है मीडियम टू स्लो फ्लेम पर, जब तक इसमें एक तार ना बनने लगे। जब तक हमारी चाशनी पक रही है हम और तैयारियां कर लेते हैं। यहाँ पर हमने फ्रेंड्स बड़ी सी स्टील की थाली ली है, इसमें हम देसी घी से ब्रश की हेल्प से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो केक टिन या कोई भी बर्तन ले सकते हैं जिसमें हमें हलवा जमाना है, लेकिन ध्यान रहे फ्रेंड, जिस बर्तन में हमें हलवा जमाना है वो थोड़ा सा गहरा होना चाहिए और थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, जिससे हमारा आधा किलो हलवा अच्छे से सेट हो सके और पीसेस भी अच्छे से कट सके। मेरा बर्तन तो बिल्कुल रेडी है। यहाँ पर चाशनी भी रेडी हो चुकी है और जब चाशनी बिल्कुल रेडी हो जाए फिर हम इसमें Chanay Ki Daal को ऐड करते जाएंगे और एक हाथ से कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे। अगर हम इसको कंटिन्यूसली चलाते नहीं जाएंगे तो फिर इसमें लम्स बनने लगेंगे और जब ये थोड़ा सा सूख जाए फिर हम इसमें बीच-बीच में थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और देसी घी ऐड करते जाएंगे। इससे इसका फ्लेवर इन्हेंस होगा और हमें इसे बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है, बस सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हम इसको उतार लेंगे। यहाँ पर हम देसी घी ऐड करते जाएंगे जिससे हमारा हलवा सूखे ना या फिर जमने के बाद बहुत टाइट ना हो और इसमें फ्लेवर भी बहुत अच्छा आए। और देखिए बिल्कुल दानेदार हलवा बनकर रेडी है। और हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप, अगर आप जब इसमें देसी घी डालते जाएं तो इसको कंटिन्यूसली चलाते जाएं, नहीं तो ये कहीं से जल जाएगा या फिर कहीं से सूखा या कच्चा रह जाएगा। तो आप ड्राई फ्रूट्स और देसी घी डालते जाएं और इसको कंटिन्यूसली चलाते जाएं, जिससे हमारा हलवा एक बराबर है। और आप देख सकते हैं कितना दानेदार और टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। अब हम जिस थाली में हमने देसी घी लगाया था उसमें सारे हलवे को डाल देंगे और हाथों में घी लगा लेंगे और हाथों की हेल्प से इसको बिल्कुल चिकना कर लेंगे, एक बराबर कर लेंगे, जिससे ये गरम-गरम में ही सेट हो जाएगा। अगर आप ठंडे में करेंगे तो ये सेट नहीं होगा।
जब ये अच्छे से चिकना हो जाए फिर हम इसमें ऊपर से मनपसंद से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। यहाँ पर मैंने काजू बादाम का यूज़ किया है, आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। और ऊपर से थोड़ा सा करी का बुरादा भी डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने चांदी का वरक यूज़ किया है। चांदी का वरक लगाने से हलवा देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा था। थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ पर हम पीसेस में कट कर ले रहे हैं, आपको जैसी पीसेस पसंद हो वैसे शेप में कट कर लीजिए। और फ्रेंड्स यकीन मानिए ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल बहुत ही टेस्टी हलवा बनकर तैयार हुआ था, किसी मिठाई से कम नहीं था। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, इससे आपको मेरी नई वीडियो मिलती रहेगी। I hope friends आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।